चलिए इस बीच I think Nitin Daga भी हमारे साथ जुड़े हैं, I T analyst है। Nitin, good morning. I think I T sector के लिए बहुत कुछ अच्छी खबरें नहीं है। Infosys के नतीजे आए, यहाँ पर नेट प्रॉफिट रेवेन्यू के फिगर्स तो स्ट्रीट की एक्सपेक्टेशन से अच्छी थी, लेकिन आप ये देखिए जो इन्होंने गाइडेंस घटाई है कांस्टेंट करेंसी। अब आप देखिए स्ट्रीट की एक्सपेक्टेशन थी कि साढ़े आठ से दस के बीच में अगर होती है रिवाइज तो शायद वर्स्ट केस में ये आ सकती है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने ये एट टू नाइन रखा। That means lower expectation भी लगभग लगभग पचास बेसिस पॉइंट नीचे और हायर एक्सपेक्टेशन लगभग सौ बेसिस पॉइंट नीचे। आपका पहला टेक क्या होगा इस पर?
पहला टेक मेरा यही है कि जैसे कि हमने टी सी एस का रिजल्ट भी देखा था, तो Infosys का रिजल्ट टी सी एस से निश्चित रूप से बेहतर है और मेरी एक्सपेक्टेशन के अनुरूप ही रिजल्ट आया है। स्ट्रीट की एक्सपेक्टेशन से थोड़ा बेहतर रिजल्ट है, लेकिन जो गाइडेंस कट है उसका एक लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट जरूर रहना चाहिए स्टॉक के ऊपर में, जो नेगेटिव रहेगा।
हम्म बिल्कुल, चलिए, तो लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट यहाँ पर रह सकता है, इस पर नज़र रखनी चाहिए। नितिन शुक्रिया हमारे साथ।
ये, मैं, मैं एक, एक ही मैं नितिन, आप अपने प्राइस टारगेट्स घटाएंगे क्या यहाँ पर Infosys पे आप?
एक्चुअली मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देना चाहूँगा, लेकिन डेफिनेटली एक जो गाइडेंस का कट है वो नेगेटिव रहेगा स्टॉक के लिए।
बिल्कुल, चलिए नितिन शुक्रिया हमारे साथ इस बातचीत में शामिल होने के लिए। Thanks for joining us. Phani, overall market का डायरेक्शन आपको क्या लग रहा है? आज नंबर्स के बाद मार्केट ने फिर से एक बार नेगेटिव रुझान दिखाया है, but I am asking from a slightly slightly medium term perspective कि uh, क्या लग रहा है आपको मार्केट्स के बारे में? इस समय एट these levels valuation की कंफर्ट आपको कितनी है? uh, ख़रीदारी खासकर मिड कैप्स में अभी करनी चाहिए, थोड़ा रुकना चाहिए, क्या है आपकी स्ट्रैटेजी?
देखिए, ओवरऑल मीडियम टर्म में there are challenges, और वो चैलेंजेस डोमेस्टिक फ्रंट पे नहीं है, जब जब ज़्यादा करके ग्लोबल फ्रंट पे हैं। एक तो नेगेटिव यील्ड्स का मामला, नेगेटिव you know yields का मामला है। कहीं ना कहीं आप जो है यू एस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की बात कर रहे हैं, तो ये सारे जो मामले हैं बहुत बहुत ज़बरदस्त आपने फाइनेंशियल डिसलोकेशन देखी है ग्लोबल मार्केट्स में, तो ये जब करेक्ट होगा तो इसका इम्पैक्ट ज़रूर इंडियन मार्केट्स को भी भुगतना पड़ेगा, शायद कैपिटल फ्लोज के मामले में। तो जो जो लार्जर इंडेक्स स्टॉक्स हैं, मुझे उसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। लेकिन हुआ यह है कि जो जो ब्रॉडर मार्केट है, मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स, उसमें हमने ज़बरदस्त तेज़ी देखी है पिछले चार पाँच महीनों में, लार्जली ऑन बिनाइन लिक्विडिटी। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं फंडामेंटल से ये बहुत सारी जो सेक्टर्स हैं, स्टॉक्स हैं, फंडामेंटल से दो तीन साल आगे चल रही है। तो यहाँ पे ज़रूर निवेशकों को अपने पोर्टफोलियोज में पेन हो सकता है। अगर आप क्वालिटी स्टॉक्स का, बड़े स्टॉक्स का, क्वालिटी स्टॉक्स का पोर्टफोलियो बनाए तो मुझे नहीं लगता कोई विशेष आपको प्रॉब्लम होनी चाहिए।
चलिए फणी, बहुत बहुत शुक्रिया आप इस कार्यक्रम में शामिल हुए और सभी सेक्टर्स पे एनालिसिस पे राय रखी आपने। मिस्टर वोरा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आप इस कार्यक्रम में शामिल हुए और सभी सेक्टर्स पर राय रखी आपने। मीनवाइल Commodity market की ओपनिंग भी अगर आप देखें तो हो चुकी है, आपके स्क्रीन पर आप देखें नंबर्स हैं, लेकिन Nifty अगर आप देखें पचासी सत्तर के स्तर पर इस पर कारोबार कर रहा है। कुछ देर में Infosys की मैनेजमेंट भी होगी और I think एक और बड़ा अगर आप देखें I think challenge जो इन्फोसिस के पास है या साथ जुड़ गया है, देखिए जब से मिस्टर सिक्का आए थे कहा जा रहा था कि विभिन्न अगर आप देखें कदमों के जरिए उन्होंने एट्रिशन को रोका था, लेकिन इस बार एट्रिशन जो है वो नाइनटीन पॉइंट नाइन से बढ़कर आप देखें not a substantial jump, लेकिन हाँ ट्वेंटी परसेंट के आसपास, that means एक अपटिक एट्रिशन में भी देखने को मिला। तो रेवेन्यू और साथ ही साथ बॉटम लाइन स्ट्रीट के एक्सपेक्टेशंस अगर आप देखें लगभग लगभग डेढ़ सौ और सौ करोड़ के फ्रैक्शन से ज़्यादा था, लेकिन गाइडेंस जो घटाई इन्फोसिस ने, I think माहौल काफ़ी ख़राब। हालांकि देखिए इसने जो बीते तीन महीने का लो था वो वॉलेट किया, बावन हफ्ते का नया लो लगाया, लेकिन not with a big fraction. I think करीब करीब नाइन नाइन्टी एट का आज इंटरडे लो था, यानी प्रीवियस लो से लगभग लगभग दस रुपए नीचे। तो बहुत सारे फैक्टर्स नेगेटिव हैं, लेकिन प्राइस अब थोड़ा सा स्टेबल होता हुआ करीब अट्ठाईस रुपए नीचे इस वक्त कारोबार कर रहा है इन्फोसिस। याद रखिए जैसे ही टॉप लाइन बॉटम लाइन की फिगर आई लगभग लगभग हज़ार चौहत्तर का हाई लगाया था, लेकिन अब थोड़ा सा स्टेबल इन्फोसिस करीब एक हज़ार इक्कीस पर। Let's see management exactly क्या कहता है। देखिए मैनेजमेंट जो बातें कहेगा उसमें अगर आप देखें सबसे बड़ी चीज़ है कि वर्टिकल्स के बारे में उनका क्या राय है, B F S I B F S I को लेकर और कंसल्टिंग बिजनेस को लेकर। पिछली बार इनफैक्ट इसी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था कि कंसल्टिंग बिजनेस को लेकर अगर आप देखें काफ़ी दिक्कतें महसूस हो रही हैं, तो वहाँ पे वो क्या कहते हैं। और साथ ही साथ जो इन्होंने I think Finacle business के लिए अगर आप देखें जो नए हेड नियुक्त किए गए थे वहाँ पर कैसी परफॉर्मेंस रही। लेकिन इस बीच करीब बत्तीस रुपए इन्फोसिस नीचे कारोबार कर रहा है। थोड़ा सा Commodity market के बारे में बात भी कर लेते हैं, दीपाली मेरे साथ हैं भी इस वक्त। <laughs> दीपाली, एग्जैक्टली किन किन कमोडिटीज पर नजर आएगी आज?
नजर रहेगी gold क्रूड के बिहेवियर पर, साथ साथ नॉन एग्री कमोडिटीज का बिहेवियर कैसा रहता है। एग्री कमोडिटीज में भी थोड़ा बहुत एक्शन एक्सपेक्टेड, लेकिन जो शुरुआत हुई है उसको अभी देख लेते हैं क्या रुझान अभी देखा जा रहा है। M C x पर gold पर एक अच्छी शुरुआत क्रूड की हुई है, छब्बीस रुपए की बढ़त अभी क्रूड में देखी जा रही है। और gold अगर आप देखें तो सॉफ्ट ओपन हुआ है, फ्लैट है, बायस नेगेटिव है, नौ अंक की कमजोरी साथ two nine six nine eight के लेवल्स पर gold अभी ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा जो इंटरनेशनल मार्केट में gold प्राइसेस थे वो थोड़े से वॉलेटाइल रहे भी थे और नजर रहेगी इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स पर, स्पेशली यू एस में जो रिटेल सेल्स के नंबर्स आते हैं वो कैसे आते हैं। सिल्वर और gold दोनों का जो बिहेवियर है वो बिल्कुल शांत है भी, दोनों ही फ्लैट विद नेगेटिव बायस ओपन हुए, लेकिन क्रूड में वाइब्रेंसी दिख रही है। और अगर आप देखेंगे इंटरनेशनल मार्केट्स में।